नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं परवीन शेख। आज इस बुलेटिन में बात होगी हिमाचल में चुनाव की तारीखों के ऐलान की, ज्ञानवापी मामले में हिंदू पक्ष को लगे जोरदार झटके की बात करेंगे, हिमाचल में प्रियंका के चुनावी शंखनाद की, राहुल के सवालों से मुश्किल में घिरे पीएम मोदी की, जानेंगे गुजरात चुनाव से पहले क्यों बैकफुट पर आई बीजेपी और आरजेडी की विधायक की क्यों रद्द हुई सदस्यता, और बुलेटिन के आखिर में बात होगी देश में अनाज के गिरते स्टॉक की। लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सतलुज यमुना नदी जल बंटवारे पर हरियाणा और पंजाब में नहीं बनी बात। पंजाब के सीएम भगवंत मान बोले, हरियाणा को नहीं देंगे पानी, सुप्रीम कोर्ट जा सकती है हरियाणा सरकार। चुनावी बॉन्ड से चंदा मामले में सुप्रीम कोर्ट में केंद्र ने दिया जवाब, कहा बॉन्ड से चंदा देने में पूरी पारदर्शिता, सुप्रीम कोर्ट 6 दिसंबर को दे सकता है फैसला। व्हाट्सएप और Facebook को सुप्रीम कोर्ट में नहीं मिली राहत, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया यानी सीसीआई की जांच पर कोर्ट ने नहीं लगाई रोक। तेजी के साथ बंद हुआ शेयर बाजार, सेंसेक्स छह सौ पिचासी अंकों की तेजी के साथ सत्तावन हजार नौ सौ बीस अंक पर हुआ बंद, निफ्टी एक सौ इकहत्तर अंकों की तेजी के साथ सत्रह हजार एक सौ छियासी अंक पर हुआ बंद। तो ये थी सुर्खियां और अब बात आज की सबसे बड़ी खबर की। हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव का आज ऐलान हो गया। आयोग ने आज दोपहर तीन बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर राज्य में मतदान की तारीखों की घोषणा कर दी। इसके साथ ही हिमाचल प्रदेश में आदर्श आचार संहिता भी लागू हो गई। तो कब होंगे चुनाव, कब आएंगे नतीजे और चुनावों को लेकर इस बार क्या-क्या विशेष इंतजाम किए हैं चुनाव आयोग ने, देखते हैं इस रिपोर्ट में। सभी लोग इंतजार कर रहे थे कि आज चुनाव आयोग गुजरात और हिमाचल प्रदेश के विधानसभा चुनावों का ऐलान करेगा। दोनों ही राज्यों में चुनाव साथ-साथ होते हैं। ऐसे में उम्मीद यही थी कि चुनाव आयोग इनका ऐलान भी साथ-साथ करेगा। 2017 में जरूर चुनाव आयोग ने दोनों ही राज्यों में चुनावों का ऐलान अलग-अलग किया था, लेकिन मतगणना साथ कराई थी और इस बार भी उसका इरादा कुछ ऐसा ही है। आज चुनाव आयोग ने सिर्फ हिमाचल प्रदेश में चुनाव कराने का ऐलान किया है। गुजरात चुनाव का ऐलान बाद में किया जाएगा। लेकिन ये साफ हो गया है कि गुजरात में हिमाचल प्रदेश के साथ 8 दिसंबर को काउंटिंग होगी, यानी दिसंबर की शुरुआत में गुजरात में वोटिंग कराई जा सकती है। हिमाचल प्रदेश के चुनाव का ऐलान करते हुए मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने बताया कि राज्य की सभी अड़सठ सीटों पर एक ही चरण में वोटिंग कराई जाएगी। इसके लिए नोटिफिकेशन 17 अक्टूबर को जारी किया जाएगा। 25 अक्टूबर तक नामांकन पत्र जमा किए जा सकेंगे। नामांकन पत्रों की जांच का काम 27 अक्टूबर को किया जाएगा और इसके बाद 29 अक्टूबर तक नामांकन पत्र वापस लिए जा सकेंगे। सभी अड़सठ सीटों पर एक साथ 12 नवंबर को वोटिंग कराई जाएगी और मतगणना का काम 8 दिसंबर को होगा। पूरी चुनावी प्रक्रिया 10 दिसंबर को समाप्त हो जाएगी। राज्य की अड़सठ सीटों में से 20 सीटें आरक्षित हैं, जिसमें 17 सीटें अनुसूचित जाति के लिए और 3 सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए रिजर्व हैं। 2017 में बीजेपी को 44 और कांग्रेस को 21 सीटों पर जीत मिली थी। राजीव कुमार ने बताया कि वोटिंग में कोरोना गाइडलाइन का पालन किया जाएगा।
अस्सी साल से ज्यादा उम्र के लोगों को घर से ही वोट देने का विकल्प दिया जाएगा। उम्मीदवार अगर प्रचार में अनुचित साधनों का उपयोग करता है तो इसकी जानकारी लोग चुनाव आयोग को ऐप के जरिए दे सकते। इसके लिए आयोग ने सी विजिल ऐप जारी किया है। इसी ऐप पर उम्मीदवारों के बारे में भी पूरी जानकारी मिल जाएगी। कांग्रेस और बीजेपी दोनों ने ही चुनाव के ऐलान का स्वागत किया है और दावा किया है कि इस बार उनकी ही जीत होगी। हिमाचल में चुनाव का बिगुल बज चुका है। राज्य में सीधा मुकाबला बीजेपी और कांग्रेस के बीच है, लेकिन राज्य का पांच साल बाद सत्ता बदलने का जो दस्तूर है उससे बीजेपी को बड़ा झटका लग सकता है। इधर ज्ञानवापी मामले में कथित शिवलिंग की कार्बन डेंटिंग की मांग कर रहे हिंदू पक्ष को भी जोरदार झटका लगा है। वाराणसी कोर्ट ने हिंदू पक्ष की मांग को खारिज करते हुए कार्बन डेंटिंग की जांच से इनकार कर दिया है। तो अब क्या होगा ज्ञानवापी मामले में, देखते हैं ये रिपोर्ट। वाराणसी के ज्ञानवापी परिसर में मिले कथित शिवलिंग की कार्बन डेंटिंग नहीं होगी। हिंदू पक्ष की ओर से चार महिलाओं ने ज्ञानवापी मस्जिद के वजूखाने में मिले कथित शिवलिंग की उम्र, लंबाई और चौड़ाई का पता लगाने के लिए कार्बन डेंटिंग की मांग करने के साथ ही इसकी जांच का जिम्मा भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को सौंपने की मांग की थी, लेकिन अदालत ने इस मांग को खारिज कर दिया। जिला अदालत ने अपने आदेश में कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश दिए हैं कि जहां पर यह शिवलिंग मिला है उसे सुरक्षित रखा जाए। जिला अदालत अगर कार्बन डेंटिंग की मंजूरी देती है तो शिवलिंग को नुकसान पहुंच सकता है, जो सुप्रीम कोर्ट के आदेश का उल्लंघन होगा। सुनवाई के दौरान मस्जिद कमेटी ने दलील देते हुए कहा था कि कथित शिवलिंग की वैज्ञानिक जांच की कोई जरूरत नहीं है। हिंदू पक्ष ने अपने केस में ज्ञानवापी में देवी देवताओं की पूजा की मांग की है, फिर ये लोग अब शिवलिंग की जांच की मांग क्यों कर रहे हैं? सिविल प्रक्रिया संहिता में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है, जबकि वजूखाने में जो आकृति मिली है उस पर ही असमंजस है। जो आपत्तियां हैं उसका भी निपटारा नहीं हुआ है, इसलिए कार्बन डेंटिंग की जांच की कोई जरूरत नहीं है। जबकि हिंदू पक्ष का दावा था कि शिवलिंग इस मुकदमे का मुख्य हिस्सा बन चुका है, इसलिए इस पर सभी असमंजस दूर होने चाहिए। दरअसल कार्बन डेंटिंग किसी भी चीज की उम्र का पता लगाने का वैज्ञानिक तरीका होता है। इसमें लकड़ी, चारकोल, पुरातात्विक खोज, हड्डी, चमड़े, बाल और खून के अवशेष की उम्र का पता चल सकता है। लेकिन ये कदम सही नहीं होता, बल्कि एक अनुमानित उम्र ही पता चलती है। सटीक उम्र का पता लगाना मुश्किल होता है। पत्थर और धातु की कार्बन डेंटिंग नहीं की जा सकती, लेकिन बर्तनों की डेंटिंग हो सकती है। अगर पत्थर में किसी प्रकार का कार्बनिक पदार्थ मिलता है तो उससे एक अनुमानित उम्र का पता किया जा सकता है। ज्ञानवापी मामले में अब नया मोड़ आ गया है। ऐसे में देखना होगा कि हिंदू पक्ष का आगे क्या रुख रहता है। रुख तो हिमाचल को लेकर कांग्रेस ने अपना साफ कर दिया है। कांग्रेस ने आज बता दिया कि हिमाचल की सत्ता में कांग्रेस आ रही है। कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव priyanka gandhi ने प्रचार का शंखनाद करते हुए आज बीजेपी को आड़े हाथों लिया। प्रियंका ने भी अपनी महारैली में यह संदेश दे दिया है कि राज्य की सत्ता में कांग्रेस आ रही है। प्रियंका की इस चुनौती से बीजेपी में खलबली मच गई है। देश इस वक्त बेरोजगारी और महंगाई की मार झेल रहा है।
आज priyanka gandhi ने भी अपनी इस महारैली में इन दो मुद्दों को जोर शोर से उठाया। साथ ही वादा किया कि अगर कांग्रेस सत्ता में आएगी तो सबसे पहले इन दो समस्याओं का समाधान किया जाएगा। हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर priyanka gandhi ने हुंकार भरी। सोलन के ठोडो मैदान में कांग्रेस की परिवर्तन प्रतिज्ञा रैली में लोगों की भीड़ नजर आई। प्रियंका ने ट्वीट करते हुए लिखा कि कांग्रेस पार्टी हिमाचल प्रदेश में पुरानी पेंशन बहाली, युवाओं को रोजगार, बागवानों व किसानों को फसल के दाम, आम जनों को महँगाई से राहत, महिला शक्ति की भागीदारी व प्रदेश के विकास का संकल्प लेती है। परिवर्तन प्रतिज्ञा रैली, सोलन, हिमाचल प्रदेश। प्रियंका ने राज्य में चुनाव प्रचार का शंखनाद कर दिया है। अपनी जनसभा में प्रियंका ने बीजेपी पर जमकर निशाना साधा। प्रियंका ने कहा कि हिमाचल प्रदेश में तकरीबन दो लाख कर्मचारी हैं जो पेंशन पाने के लिए धरने पर बैठे हैं, लेकिन सरकार का एक प्रतिनिधि भी उनसे मिलने नहीं आया। इन कर्मचारियों के पेंशन केंद्र बीजेपी सरकार ने रुकवा दी। अब इनको पुरानी पेंशन देने की बात की जाए तो ये कहते हैं कि हमारे पास पैसा नहीं है, अर्थव्यवस्था खराब हो जाएगी, लेकिन अपने उद्योगपति मित्रों के लोन ये माफ कर देते हैं। प्रियंका ने रैली में पुरानी पेंशन बहाली, युवाओं को रोजगार, बागवानों और किसानों को फसल के दाम, आमजनों को महँगाई से राहत, महिला शक्ति की भागीदारी और प्रदेश के विकास का संकल्प लिया। इस महारैली की सफल आयोजन के लिए प्रदेश कांग्रेस के नेताओं ने ताकत लगा दी थी और उनकी ये मेहनत सफल भी नजर आई। आज प्रियंका की रैली में जबरदस्त भीड़ दिखी। महारैली में पार्टी के प्रदेश प्रभारी राजीव शुक्ला, प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह, चुनाव प्रचार कमेटी के अध्यक्ष सुखविंदर सिंह सुक्खू और नेता विपक्ष मुकेश अग्निहोत्री मौजूद थे। db live ki report. इस बार चुनाव प्रचार की कमान प्रियंका ने संभाली है क्योंकि rahul gandhi bharat jodo yatra में बिजी हैं। वैसे राहुल देश भर में कांग्रेस के जनाधार को बढ़ाने का काम कर रहे हैं। आज अपनी सैंतीसवें दिन की यात्रा के दौरान rahul gandhi ने चुन चुन कर पीएम मोदी पर सवाल दागे और उन्होंने ये भी बता दिया कि आप देश में बढ़ती महँगाई, बेरोजगारी और जीएसटी से जुड़े सवालों से बच नहीं सकते हैं। तो कैसे राहुल के सवालों से मुश्किल में फंसे पीएम मोदी, देखते हैं इस रिपोर्ट में। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और सांसद rahul gandhi की अगुवाई में कांग्रेस की bharat jodo yatra काफी शानदार तरीके से आगे बढ़ रही है। आज यात्रा का सैंतीसवां दिन था। rahul gandhi की bharat jodo yatra अब तक करीब 950 किलोमीटर का सफर तय कर चुकी है। आज ये यात्रा कर्नाटक के रामपुरा से शुरू हुई। rahul gandhi के साथ बड़ी संख्या में पार्टी कार्यकर्ताओं और स्थानीय नेता नजर आए। साथ ही bharat jodo yatra में लोगों की जबरदस्त भीड़ भी दिखी। आज एक बार फिर rahul gandhi ने बढ़ती महँगाई, जीएसटी और बेरोजगारी को लेकर पीएम मोदी से सवाल पूछे। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा है कि मुद्रास्फीति 35 साल के उच्च स्तर पर क्यों है, बेरोजगारी 45 साल के उच्च स्तर पर क्यों है, पराठों पर 18% जीएसटी क्यों लगाया जा रहा है, कृषि ट्रैक्टरों पर 12% जीएसटी क्यों लगाया जा रहा है। bharat jodo yatra आपसे और भी बहुत कुछ सवाल पूछता रहेगा, प्रधानमंत्री जी आपको जवाब देना होगा। rahul gandhi पीएम मोदी पर देश की समस्याओं को लेकर लगातार सवाल दाग रहे हैं, लेकिन पीएम की तरफ से अब तक इन सवालों का कोई जवाब नहीं आया है। राहुल की यात्रा में जुट रहे जनसमर्थन ने पीएम मोदी की नींद उड़ा रखी है, तो वहीं बीजेपी को भी अपनी जमीन खिसकती नजर आ रही है। इससे पहले भी राहुल ने किसानों का मुद्दा उठाकर पीएम मोदी की मुश्किलों में इजाफा कर दिया है।
राहुल ने लिखा था कि राजा का अन्याय देखो, खाद पाँच फीसदी जीएसटी, ट्रैक्टर बारह फीसदी जीएसटी, कीटनाशक अठारह फीसदी जीएसटी। जहां देश का पेट भरने वाले अन्नदाताओं से भाजपा वसूली कर रही है, वहीं bharat jodo yatra किसानों की आवाज बुलंद कर रही है। हम किसानों के साथ थे और रहेंगे। आपको बता दें कि rahul gandhi ने 7 सितंबर को तमिलनाडु के कन्याकुमारी से कांग्रेस की bharat jodo yatra की शुरुआत की थी। यात्रा ने 30 सितंबर को केरल से कर्नाटक में प्रवेश किया था। कर्नाटक में ये यात्रा 21 अक्टूबर तक जारी रहेगी। कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी भी 6 अक्टूबर को इस यात्रा में शामिल हुई थी। राहुल के सवालों का सिलसिला लंबा चलने वाला है। राहुल के साथ साथ देश भी पीएम मोदी से सवाल कर रहा है कि कब महंगाई से राहत मिलेगी। इधर गुजरात में बीजेपी सरकार सवालों के घेरे में है। गुजरात में पेपर लीक का मामला तूल पकड़ता जा रहा है, क्योंकि बात बच्चों के भविष्य की है। पीएम मोदी हर मंच से गुजरात मॉडल का राग अलापते हैं। रैली का मंच हो या फिर अंतर्राष्ट्रीय मंच, हर तरफ केवल विकास की बात करते हैं। लेकिन ये कैसा विकास है जहां ना स्वास्थ्य सेवाएं सही हैं और ना ही शिक्षा व्यवस्था। यहां बच्चों के भविष्य से खिलवाड़ हो रहा है, यहां बच्चों का भविष्य स्याह हो रहा है और सरकार केवल मूक दर्शक बनकर बैठी है। इसे लेकर विपक्ष का हल्ला बोल हो रहा है। बीबीए और बीकॉम सेमेस्टर 5 के पेपर लीक मामले को लेकर कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने गुजरात सरकार को आड़े हाथों लिया है। उन्होंने ट्वीट करके लिखा है कि आज गुजरात में कॉलेजों और सरकारी नौकरियों सहित स्कूल के भी पेपर लीक हो रहे हैं और परीक्षाएं टल रही हैं। गुजरात में 27 साल से बीजेपी की सरकार है, क्या अब वो पेपर लीक का जिम्मेदार किसी और को ठहराएंगे? कांग्रेस नेता ने ये घेराबंदी सौराष्ट्र यूनिवर्सिटी में बीबीए बीकॉम पेपर लीक मामले को लेकर की है। दरअसल बीबीए बीकॉम सेमेस्टर 5 का पेपर लीक हो गया है। ये 42 कॉलेजों में पेपर भेजा गया था। परीक्षा कुल 12,000 से ज्यादा छात्रों को देनी थी, लेकिन परीक्षा विभाग के प्रमुख को सूचना मिली कि पेपर लीक हो गया है, जिसमें चांसलर सौराष्ट्र विश्वविद्यालय परीक्षा विभाग पहुंचे और जब चेक किया तो पता चला कि पेपर लीक हो गया है। वहीं वीसी ने उस कॉलेज के खिलाफ आपराधिक और अनुकरणीय कार्रवाई करने का दावा किया है। जिस कॉलेज को भेजे गए पेपर की सील को तोड़ा गया है। अब वीसी ने तो कार्रवाई के आदेश दे दिए, लेकिन इसे लेकर हंगामा मच गया है। लोगों का आरोप है कि छात्रों के भविष्य के साथ गंभीर खेल खेला जा रहा है। अब जब सरकार भविष्य को अंधकार में डालेगी तो जनता के साथ साथ विपक्ष भी आग बबूला होगा। लेकिन सवाल उठता है कि आखिर कब सुधरेगी सरकार? क्या झूठे हैं पीएम मोदी के सारे वादे? गुजरात में इसी साल विधानसभा चुनाव हैं और ऐसे में पेपर लीक का मामला विपक्ष के हाथ लगा बड़ा हथियार है, क्योंकि बीजेपी सरकार इस वक्त राज्य में बेरोजगारी, महंगाई और जीएसटी को लेकर पहले ही कांग्रेस के निशाने पर है। निशाने पर तो आरजेडी के विधायक भी हैं। बिहार में आरजेडी के एक और विधायक की सदस्यता रद्द कर दी गई है। अब आरजेडी के विधायकों की संख्या 78 रह गई है। तो किसकी रद्द हुई सदस्यता और क्यों हुई, देखते हैं ये रिपोर्ट। बिहार में इस समय दो सीटों पर विधानसभा का उपचुनाव हो रहा है, जिसमें से एक मोकामा की है, जहां से आरजेडी के विधायक अनंत सिंह थे।
लेकिन कोर्ट ने उन्हें एक मामले में सजा सुना दी, जिस कारण से उनकी विधानसभा सदस्यता रद्द हो गई और उनकी सीट पर इस समय उपचुनाव चल रहा है। नामांकन का काम भी पूरा हो गया है। अनंत सिंह की सीट पर उपचुनाव पूरा भी नहीं हो पाया था कि एक और सीट पर उपचुनाव कराने की नौबत आ गई है। आरजेडी के एक और विधायक की सदस्यता को रद्द कर दिया गया है। मुजफ्फरपुर के कुढ़नी से आरजेडी विधायक अनिल सहनी की सदस्यता को रद्द करने के लिए आज बिहार विधानसभा सचिवालय ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन में उनकी सदस्यता 3 सितंबर 2022 से ही समाप्त कर दी गई है। वैसे सहनी जिस मामले में फंसे हैं वो मामला तब का है जब वो जेडीयू के राज्यसभा सदस्य थे। सहनी पर अवकाश और यात्रा भत्ता घोटाले के आरोप लगे थे। सहनी पर आरोप है कि बिना यात्रा किए ही फर्जी ई टिकट और गलत बोर्डिंग पास बनाकर राज्यसभा में जमा कराया। इसके बदले में उन्होंने करीब तेईस लाख इकहत्तर हजार रुपए का क्लेम ले लिया। दिल्ली में सीबीआई के special court Rouse Avenue court ने आरोपों को सही माना और सहनी को तीन साल की सजा सुना दी। संवैधानिक नियमों के अनुसार अगर किसी भी जनप्रतिनिधि को दो साल से ज्यादा की सजा सुनाई जाती है तो उसकी सदस्यता को रद्द कर दिया जाता है। ऐसे में अब कुढ़नी विधानसभा सीट पर भी उपचुनाव कराए जाएंगे और आरजेडी को दूसरे उम्मीदवार की तलाश करनी होगी, क्योंकि सहनी अब चुनाव भी नहीं लड़ पाएंगे। सहनी की सदस्यता रद्द होने के बाद अब आरजेडी के विधानसभा सदस्यों की संख्या उनासी से घटकर अठहत्तर रह गई है। और बुलेटिन के आखिर में बात देश में घटते अनाज के स्टॉक की। देश में रोजमर्रा की चीजें, सब्जियों समेत दूसरे सामानों की कीमतें आसमान छू रही हैं। लोग इस वक्त बढ़ती महंगाई से त्रस्त हैं। वो मोदी सरकार से लगातार मांग कर रहे हैं कि कुछ तो करो सरकार, लेकिन सरकार राहत देने को तैयार ही नहीं है। बल्कि अब तो देश में हालात ऐसे हो गए हैं कि लोग खाने के लिए परेशान हो गए हैं। जी हां, मोदी सरकार के राज में गोदामों में अनाज का स्टॉक इस वक्त पिछले पांच सालों के सबसे निचले स्तर पर पहुंच गया है। एफसीआई ने आंकड़े जारी किए हैं जो सरकार की नाकामियों की पोल खोलते हैं। आम आदमी को जीने के लिए ना बंगला चाहिए, ना गाड़ी और ना छप्पन भोग की थाली। वो सूखी रोटी खाकर भी अपनी जिंदगी गुजार सकता है, लेकिन अब मोदी सरकार के राज में उसके लिए दो वक्त की रोटी खाना भी बेहद मुश्किल हो गया है, क्योंकि गेहूं की कीमतें ही आसमान पर पहुंच गई हैं। इसकी वजह गेहूं का घटता स्टॉक है। देश के सरकारी गोदामों में अनाज का स्टॉक इस वक्त पिछले पांच सालों के सबसे निचले स्तर पर पहुंच गया है। एफसीआई के आंकड़े बताते हैं कि इस मौसम ने सर्दियों में बोई गई गेहूं और चावल की फसल दोनों को खराब कर दिया है, जिससे कीमतें 22 महीने के उच्च स्तर पर पहुंच गई हैं। भारतीय खाद्य निगम ने डेटा जारी करते हुए कहा कि 1 अक्टूबर तक अनाज का कुल स्टॉक इक्यावन दशमलव चौदह मिलियन टन रहा, जबकि पिछले साल ये 800 टन से ज्यादा था, जिसमें गेहूं का स्टॉक दो सौ सत्ताईस दशमलव पाँच लाख टन है। वहीं दूसरी ओर बफर स्टॉक और चावल भंडारण में थोड़ी वृद्धि हुई है।
दो सौ पाँच दशमलव दो लाख टन के साथ बफर स्टॉक में छियासठ प्रतिशत का इजाफा हुआ है। इसी तरह चावल का स्टॉक आवश्यक स्तर से लगभग दो दशमलव आठ गुना अधिक है। एफसीआई का मानना है कि चार साल पहले की तुलना में सरकारी गोदामों में इससे ज्यादा अनाज उपलब्ध रहता था, इस बार नाकाफी है। आंकड़े बताते हैं कि चावल का स्टॉक घरेलू आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए काफी है, लेकिन गेहूं का स्टॉक चौदह साल के निचले स्तर पर आ गया है। दरअसल सरकार किसानों से अपने लक्ष्य का लगभग आधा ही गेहूं खरीद सकी है। इसके पीछे की बड़ी वजह यूक्रेन रूस मामले के चलते उच्च निर्यात मांग की वजह से किसान निजी व्यापारियों को स्टॉक बेच रहे हैं। मार्च में एक लंबे समय तक गर्मी की वजह से गेहूं का उत्पादन कम हो गया है, जिसके बाद सरकार ने कठोर कदम उठाते हुए मई में निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया, क्योंकि आपूर्ति कम हो गई थी। सरकार ने पिछले महीने बीस प्रतिशत का निर्यात शुल्क लगाते हुए विदेशी चावल शिपमेंट पर भी अंकुश लगा दिया। बावजूद इसके हालात नहीं सुधरे हैं और अब देश में अनाज की कमी होने लगी है। अब देखना होगा कि सरकार इस स्थिति को कैसे संभालती है। तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।